नमस्कार, कौशल रोजगार निगम PGT TGT भर्ती JBT भी होगा मान्य। जी हाँ गाइज, हरियाणा कौशल रोजगार निगम की ओर से TGT और PGT की भर्ती की जाएगी। इसे लेकर निगम की ओर से आवेदन पत्र मांगे हैं, लेकिन वेतन तीस हजार से ज़्यादा नहीं होगा। क्या इतना कम वेतन न्याय संगत है? अगर न्याय संगत नहीं है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। गाइज, अधिकतम वेतन यही निर्धारित किया गया है क्योंकि निगम की भर्ती के लिए मैक्सिमम वेतन यही है। निगम की ओर से TGT के पाँच और PGT के बारह नवंबर तक आवेदन मांगे गए हैं। खास बात यह है कि TGT के लिए दो वर्षीय एलिमेंट्री एजुकेशन डिप्लोमा यानी JBT, जो आपकी एलिमेंट्री एजुकेशन डिप्लोमा या डीएड जिसको हम कहते हैं, JBT जिसको हम कहते हैं, वो भी आवेदन करने के लिए उनको मौका दिया है। लेकिन <clears throat> यह उल्लेख नहीं किया कि JBT पास किस विषय के लिए आवेदन कर सकते हैं, जिससे युवा असमंजस में है, क्योंकि TGT के बाद जब एस्टेट किया जाता है तो वह सिर्फ एक विषय में होता है और उसी विषय में उम्मीदवार आवेदन कर सकता है। लेकिन JBT में ऐसा कोई विषय नहीं होता। इसके अलावा सरकार सामाजिक आर्थिक आधार के अंकों को लेकर नई अधिसूचना जारी कर चुकी है, जिसमें परिवार में माता पिता, पत्नी, पुत्र के साथ अविवाहित भाई बहन नौकरी में नहीं है तो परिवार में किसी के नौकरी में न होने के अधिकतम पाँच प्रतिशत अंक मिल सकते हैं। लेकिन TGT की भर्ती में हालांकि बहन का नाम तो नहीं लिखा, लेकिन अविवाहित भाई की सिर्फ भाई लिखा है। इसे लेकर भी युवा असमंजस में हैं। और जो आपको विषय पढ़ाने हैं, ये विषय हैं जो PGT को पढ़ाने हैं: संस्कृत, राजनीतिक विज्ञान, फिजिक्स, गणित, इतिहास, हिंदी, ज्योग्राफी, अंग्रेजी, इकोनॉमिक्स, कॉमर्स व बायोलॉजी। और जो विषय TGT को पढ़ाने हैं, सोशल स्टडी, साइंस, गणित, Hindi, Sanskrit, Punjabi, Urdu, physical education, home science, art और म्यूजिक। तो गाइज, ये जो अपडेट है, ये अपडेट आपको आज का जो दैनिक भास्कर है उसी की तरफ से अपडेट है। आपको कैसी लग रही है अपडेट? जो आपकी जो कौशल रोजगार निगम की भर्ती है उससे संबंधित प्रत्येक जानकारी आपको आपके इसी चैनल पर मिलती रहेगी। अगर आपको पसंद आ रही है अपडेट तो चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और लाइक तो बनता है। तो गाइज, आज की इस फिलहाल के अपडेट में इतना ही। जल्द मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।